हम किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहते। माना कि कुछ लोग यहां पर अपना अपना मजहबी मजहबी एजेंडा चला रहे हैं, एक रिलीजियस टेररिज्म फैला रहे हैं, कुछ गजवाए हिंद का ख्वाब देखे बैठे हैं, कोई सिर तन से जुदा के नारे घड़ रहे हैं यहां पर, कोई पूरे देश को, पूरी दुनिया को इस्लाम में तब्दील करने की बात सोचता है, कोई पूरी दुनिया को ईसाइयत में तब्दील करने की बात सोचता है। हम किसी रिलीजियस टेररिज्म का ख्वाब नहीं देख रहे। और ये जो रिलीजियस टेररिज्म फैला रहे हैं, जो मेडिकल टेररिज्म फैला रहे हैं, मेडिकल अनार्की फैला रहे हैं, जो पॉलिटिकल टेररिज्म, और एक तो और अति अलग ही तरह का टेररिज्म है, इंटेलेक्चुअल टेररिज्म, बौद्धिक आतंकवाद। इन सारे आतंकवादों का समाधान है आध्यात्मिक और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद और मानवतावाद। यह है पतंजलि का सपना। और इस सपने को पूरा करने के लिए हम सुबह चार बजे से लेकर के दस बजे तक स्वयं तो पुरुषार्थ कर ही रहे हैं। आज से तीस साल पहले हमने यात्रा शुरू की योग, आयुर्वेद और स्वदेशी के साथ साथ अब वैदिक शिक्षा, भारतीय शिक्षा और भारतीय चिकित्सा के नूतन नव आयाम घड़ने के लिए हम इस समय एक नई उड़ान भरने के लिए जो प्रतिबद्ध हैं, तब मैं कहना चाहता हूं कि पतंजलि का सपना कोई मात्र भवन बनाना ही नहीं है। भवन तो बने हैं यहां, पूरी दुनिया में जितना बड़ा किसी भी आध्यात्मिक स्पिरिचुअल इंस्टीट्यूशन के पास जो इंफ्रास्ट्रक्चर पतंजलि के पास है, और इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जो एक डिवाइन कैरेक्टर पतंजलि के पास है, वैसा किसी गैर सरकारी संस्था के पास नहीं है। यह भी आपको गौरव होना चाहिए कि पूरी दुनिया में इतने बड़े-बड़े लोगों के पास साम्राज्य है, धन है, दौलत है, ऐश्वर्य है, आखिर पतंजलि ये क्या कर रहा है? तो पतंजलि एक नए विश्व के, एक नई दुनिया के, एक न्यू एजुकेशन सिस्टम के, न्यू मेडिकल सिस्टम के, एक न्यू सोशल सिस्टम के, एक डिवाइन पॉलिटिकल सिस्टम के, एक ऐसे सपने के साथ काम कर रहा है पतंजलि कि जहां पर पूरा विश्व एक परिवार भाव से एक दूसरे के साथ जुड़ जाए और सब प्रकार के भय, सब प्रकार की भ्रांतियों से, सब प्रकार के जो विघटनवादी जो सोच हैं, जो कुंठाएं हैं, उनसे देश बाहर निकले। अब इसके लिए मात्र एक अकेला व्यक्ति तो कार्य नहीं कर सकता, इसके लिए सबको थोड़ा-थोड़ा अपने अपने हिस्से का पुरुषार्थ करना पड़ेगा। मैंने ये संकल्प लिया कि मैं अकेला योग नहीं करूंगा, तो आज मेरे साथ सुबह उठ करके कम से कम दस बीस करोड़ लोग मेरे साथ योग करते हैं।
और अब मेरा सपना है कि आधी से ज्यादा आबादी पूरी दुनिया की योग करे। पूरी दुनिया में नंबर्स का खेल है, किस पंथ को, किस मजहब को, किस धर्म को, किस संस्कृति को, किस पॉलिटिकल सिस्टम को, किस आइडियोलॉजी को, किस थॉट प्रोसेस को पूरी दुनिया के लोग कितनी संख्या में फॉलो कर रहे हैं, फिर उसके आधार पर अपनी ताकत का मूल्यांकन करते हैं। अब ये लोगों के सपने धरे के धरे रह जाएंगे जो मजहबी आतंकवाद, उन्माद और अलग-अलग प्रकार के विध्वंस समाज में फैला रहे हैं। अब आने वाले पांच दस वर्षों में दुनिया की आधी से ज्यादा आबादी योग करेगी। यह है योग की सनातन संस्कृति की विश्व विजय की यात्रा। तुम संख्या के आधार पर दुनिया को किसी एक इज्म में लाना चाहते हो, किसी कोई एक फेथ को तुम दुनिया पर थोपना चाहते हो। हमने पूरी दुनिया पर कोई भी कुछ भी थोपा नहीं। हमने कहा सत्य की राह पर चलो, सत्य में जयते, न्याय की राह पर चलो। सत्य और न्याय को ही हमने धर्म कहा है। ये तो धर्मस्ततो जय जो महाभारत का उद्घोष है, जो हमारी संसद में धर्म चक्र प्रवर्तनाय लिखा हुआ है। ये धर्म क्या है? ये सत्य है, ये न्याय है। सत्य, न्याय और धर्म के आधार पर पूरी दुनिया चले। आखिर ये दृष्टि कहां से जाएगी? ये दृष्टि भारत से जाएगी। और भारत का जो बल है वो योग बल है। भारत का की जो ताकत है वो अध्यात्म है। इसको अब पूरी दुनिया सॉफ्ट पावर कह करके पुकार रही है। और आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि वापस जो दुनिया के कुछ देश हमसे बिछुड़े थे, भारत को इतना शक्तिशाली बना देना है। आज हमारा रुपए गिर रहा है माना, अभी मुझे पता नहीं, आंदोलन के समय तो मैं रोज भाव ताव बताया करता था, क्या, क्या, क्या भाव चल रहा है डॉलर का, रुपए का? बयासी। कुछ कह रहे हैं कि जी 83, 85, कहीं 90 और 100 ना हो जाए, लेकिन आज रुपए का भाव गिर रहा है, पूरी दुनिया में चिंता है। क्यों? कोई अमेरिका कोई बहुत ज्यादा उत्पादन कर रहा है, कोई इसकी जीडीपी बहुत अच्छी है, कि वहां ग्रोथ रेट बहुत अच्छा है, कि वहां इन्फ्लेशन कम है, ऐसा नहीं है। उसने पूरी दुनिया में एक आर्थिक अराजकता, एक आर्थिक उन्माद और आतंकवाद कायम किया हुआ है कि किसी को कोई भी ट्रेड करना है तो डॉलर के साथ करेगा। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अपने भारत को हम इतना ताकतवर बना दें कि पूरी दुनिया रुपए में व्यापार करने लग जाए? ये डिमांड एंड सप्लाई का खेल है, कोई अमेरिका की ताकत नहीं है डॉलर का भाव बढ़ना। और जब भारत के रुपए की ताकत इतनी हो जाएगी कि वो डॉलर और पाउंड से भी क्या बड़ी हो सकती है? हो सकती है। तो फिर ये श्रीलंका कहेगा हम तो वैसे ही संकट में, हमको वापस ही बुला लो राम जी के राज में।
श्रीलंका वापस कहेगा रामम शरणम गच्छामि। ये म्यांमार वर्मा भी कहेगा हमारे यहां पर भी बहुत संकट है, राजनीतिक अस्थिरता है वहां, पॉलिटिकल अनार्की जैसी हालत है वहां पर। हम नेपाल हमारा मित्र देश है, उसके बारे में ज्यादा नहीं कहेंगे, वो तो हमारा सनातन धर्मी है, वो तो हमारा भाई है। तिब्बत वापस भारत का हिस्सा बनेगा। पीओके के बारे में तो अभी राजनाथ जी बोलकर क्या है, और मैं आज इस मंच से कह रहा हूं, पाक अधिकृत कश्मीर फिर से भारत का हिस्सा बनेगा। अरे कश्मीर की बात छोड़ो, पाकिस्तान दरिद्रता के दौर से गुजर रहा है। जिस दिन भारत शक्तिशाली हो गया आर्थिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से, भारत में एकता, अखंडता और समृद्धता पूरी तरह से कायम हो गई, तो ये पूरा का पूरा पाकिस्तान रहेगा भारत की शरण में, मुझे भी ले लो। अरे अफगानिस्तान इन पूरे कौन से हो कठमुल्ले, क्या बोलते हैं उनको, तालिबान, तालिबानी भी कहेंगे हमें भी राम की शरण में ले लो। महाराजा रणजीत सिंह के समय तक तो हमारा साम्राज्य वहां तक था ही कोई, मैं कोई नई बात नहीं कह रहा हूं, मैं तो कह रहा हूं ईरान भी संकट में है, इराक भी संकट है। ईरान, इराक और मिस्र तक भारत की दोबारा से शरण में आ जाए कोई आश्चर्य की बात नहीं, लेकिन राजनीतिक बल पर नहीं, अध्यात्म के बल पर।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।